नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Deepak Tripathi और आप देख रहे हैं H.M Classes. आज हम कवर करने वाले हैं ग्रुप डी 18 सितंबर 2018 की second शिफ्ट में आए हुए science के क्वेश्चंस को। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, किसी सैटेलाइट और पृथ्वी के बीच आकर्षण का गुरुत्वाकर्षण बल डैश को तेजी प्रदान करता है। नंबर एक अभिकेंद्रीय बल, नंबर दो तनाव, नंबर तीन समतली बल, नंबर चार अपकेंद्रीय बल। तो दोस्तों मैंने पहले भी बताया है कि जब कोई भी पिंड या कोई भी चीज चक्रीय या वृत्तीय गति करेगी तो उसमें केंद्र की ओर जो बल लगता है उसे केंद्रीय बल कहते हैं। तो यहाँ पर जब कोई सैटेलाइट पृथ्वी के चारों ओर घूमता है तो वह चक्रीय गति करता है, वृत्तीय गति करता है, तो उसमें क्या होता है कि उसके केंद्र की ओर अपकेंद्रीय बल लगता है, जिसके जो पृथ्वी का आकर्षण या गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है तो उसके अपकेंद्रीय बल को तेजी प्रदान करता है। यहाँ पर आपका ऑप्शन एक सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, दूध वाला ताजे दूध में थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिलाता है। नंबर एक, दूध के अम्लीकरण को रोकने के लिए। नंबर दो, दूध का स्वाद बेहतर बनाने के लिए। नंबर तीन, दूध में क्रीम बढ़ाने के लिए। नंबर चार, दूध के गाढ़ेपन में सुधार करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए दूध में होता है लैक्टिक अम्ल, जिसकी वजह से यह अम्लीय होता है और इसका धीरे धीरे अगर दूध को ऐसे ही छोड़ दिया जाए तो इसमें अम्लीकरण होने लगता है, जिसकी वजह से दूध जम जाता है। और बेकिंग सोडा होता है दुर्बल क्षार, बेकिंग सोडा दुर्बल क्षार होता है जिसको मिलाने से दूध का अम्लीकरण रुक जाता है। यहाँ पर आपका ऑप्शन एक सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, दूसरे आवर्त से संबंधित और मजबूत श्रृंखलन गुण वाले तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा। देखिए जब हमको सबसे पहले ये जान लेते हैं कि जब हमको किसी तत्व का आवर्त ज्ञात करना हो, तत्व का आवर्त पता करना हो कि ये कौन से आवर्त का तत्व है, तो हम उसका इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं। फिर उसमें देखते हैं कि कितनी कक्षाएं हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन वितरित हुए हैं। यहाँ पर देखते हैं दो आठ चार, यहाँ पर देखिए तीन कक्षाएं हैं के एल यम, तो तीन कक्षाएं जब हैं तो ये तीसरे आवर्त का तत्व होगा। यहाँ पर बात हो रही है दूसरे आवर्त की, तो पहला और चौथा तीसरे आवर्त के तत्व हैं, इसलिए ये दोनों ऑप्शन नहीं सही होंगे, ये दोनों गलत होंगे। यहाँ पर हम देखते हैं ऑप्शन दो में है दो छः दो चार, दो चार जो है चार दो छः, ये कार्बन है, कार्बन सी सिक्स है, ये ओ एट है। तो जो कार्बन होता है उसका श्रृंखलन गुण ज़्यादा मजबूत होता है ऑक्सीजन के अपेक्षा, इसलिए आपका ऑप्शन तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। यहाँ पर आपका ऑप्शन तीन सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, चालक तार की पीवीसी द्वारा कोटिंग करके डैश को रोका जाता है। तो जो चालक तार होता है, अगर चालक तार ऐसे ही रहेगा तो वहां पर शॉर्ट सर्किट होने का खतरा रहेगा, इसीलिए इसके ऊपर पीवीसी की कोटिंग कर दी जाती है। पीवीसी का फुल फॉर्म होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड, ये भी कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो यहाँ पर क्या होगा, आपका ऑप्शन होगा सही सी। जब ये पीवीसी जो होता है ये विद्युत का कुचालक होता है, ऊष्मा का कुचालक होता है, ये तारों के ऊपर लगा दिया जाता है जिससे शॉर्ट सर्किट नहीं हो पाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच, छह किलोग्राम द्रव्यमान और 480 जूल स्थितिज ऊर्जा वाली एक वस्तु को ऊंचाई पर रखा जाता है, जमीन से उस वस्तु की ऊंचाई ज्ञात करें। जी दिया गया है 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। यहाँ पर हमको ई दे दिया गया है, ऊर्जा दे दी गई है 480 जूल, ई बराबर 480 जूल दे दिया गया है। एम दे दिया गया है 6 किलोग्राम, एम दे दिया गया है 6 के जी और हमसे ऊंचाई एच पूछा गया है, जी दिया गया है 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर दिया गया है। यहाँ पर वही स्थितिज ऊर्जा वाला अपना सूत्र लगेगा, ई बराबर एम जी एच, ई बराबर एम जी एच, एम दिया गया है छः, जी दिया गया है दस, एच हमको निकालना है, ई दिया गया है चार सौ अस्सी, यहाँ से दस छक्का साठ, ये साठ जो है ये चार सौ अस्सी के इधर पक्षांतर होके नीचे चला जाएगा, तो एच बराबर हो जाएगा चार सौ अस्सी बटे साठ बराबर एच, काट देंगे छह अट्ठे अड़तालीस, हो क्या आ जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन आठ, ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा, आठ मीटर इसकी ऊंचाई होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः, क्वेश्चन नंबर छः, चार कार्बन परमाणुओं वाले हाइड्रोकार्बन के साथ जुड़ने वाला उपसर्ग है। यहाँ पर देखते हैं जो का कार्बन होता है तो वहां पर होता है मेथ, जहां पर एक कार्बन परमाणु होगा वहां पर मेथ जुड़ता है, जहां पर दो कार्बन परमाणु होंगे वहां पर एथ जुड़ता है, मेथ एथ तीन, तीन जहां पर होंगे वहां पर prop, meth eth prop but, जहां पर चार होंगे वहां पर ब्यूट जुड़ता है। तो यहाँ पर चार का पूछा गया है तो चार का ब्यूट होगा, आपका ऑप्शन नंबर दो सही होगा। आप इसे याद कर लीजिए, एक से छह तक कम से कम याद कर लीजिए, meth eth prop but pent और हेक्स। हेक्स होता है जहां पर छह कार्बन परमाणु होते हैं वहां पर हेक्स होता है, और जहां पर पांच कार्बन परमाणु होते हैं वहां पर पेंट होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात, तत्वों ए बी सी डी और ई जिनका परमाणु क्रमांक क्रमशः दो तीन सात दस और तीस है, में कौन से तत्व दूसरे आवर्त से संबंधित होंगे। तो यहाँ पर दूसरे आवर्त की बात कही गई है, हमें इन सब का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करके देखना पड़ेगा। ए का, ए का परमाणु क्रमांक है दो, तो वहां पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में दो होगा। बी का परमाणु क्रमांक है तीन, तो होगा दो एक। सी का परमाणु क्रमांक है सात, तो होगा दो और पाँच। और डी का परमाणु क्रमांक है दस, तो होगा दो और आठ। ई का परमाणु क्रमांक है तीस, होगा दो आठ अठारह आठ दस अट्ठाईस दो। तो यहाँ पर देखते हैं, जब हमको आवर्त पता करना है तो हम इनकी कक्षाओं को गिनेंगे, एक दो एक दो एक दो, ये तीनों दो आवर, दूसरे आवर्त से संबंधित हैं और ये पहला और पांचवा नहीं है। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी, सी और डी वाला। बी, सी, डी वाला कौन सा है ऑप्शन? दो। आपका ऑप्शन दो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, यदि एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या छह दशमलव दो सेंटीमीटर है तो इसकी फोकस लंबाई कितनी होगी? दोस्तों, जब फोकस लंबाई की बात होती है तो जितनी किसी दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है, जितनी किसी दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है उसकी आधी होती है फोकस दूरी, उसकी फोकस लंबाई उसकी आधी होती है। यहाँ पर छह दशमलव दो सेंटीमीटर है, इसका आधा कर देंगे, तीन दशमलव एक सेंटीमीटर आ जाएगा, आपका ऑप्शन सही होगा तीन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, O2 का आणविक द्रव्यमान होता है तो ऑक्सीजन ओ, ओ का आणविक द्रव्यमान कितना होता है? सोलह। ओ का आणविक द्रव्यमान कितना होता है? सोलह। तो O2 का कितना हो जाएगा? इसको दो से गुणा कर देंगे, O2 का हो जाएगा बत्तीस। आपका ऑप्शन एक सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, एक किलो वाट आवर किसके बराबर होगा? एक किलो वाट आवर किसके बराबर होगा? यहाँ पर जो किलो वाट है इसको वाट में बदलेंगे, एक गुणित एक हजार। जब एक हजार से गुणा करेंगे तो किलो वाट वाट में बदल जाएगा, और घंटे को सेकंड में बदलना है तो जब घंटे को साठ से गुणा करेंगे तो मिनट बन जाएगा, फिर से इसे साठ से गुणा कर देंगे तो सेकंड बन जाएगा। इसको गुणा कर लेंगे, जितना आएगा छह छह का छत्तीस और एक एक दो तीन चार पाँच जीरो आगे लगा देंगे तो ये बन जाएगा जूल, ये बन जाएगा जूल। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किसने सजीव वस्तुओं में लक्षणों की अनुवांशिकता के सिद्धांतों के प्रतिपादन में योगदान दिया? यहाँ पर Stanley Miller, J B S Haldane, Charles Darwin, Gregor Mendel. तो यहाँ पर जो स्टैनली मिलर हैं ये एक रसायनज्ञ थे। जो चार्ल्स डार्विन है इन्होंने क्रम विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, और जो ग्रेगर मेंडल हैं इन्होंने मटर के दानों पर प्रयोग करके सजीव वस्तुओं में लक्षणों की अनुवांशिकता के सिद्धांतों का प्रतिपादन किया। इन्होंने अनुवांशिकता के सिद्धांत के प्रतिपादन में योगदान दिया। तो आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर चार। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसके कारण स्क्लेरेन्काइमा कोशिकाओं की दीवार मोटी होती है? यहाँ पर आपका ऑप्शन सही होगा दो, लिग्नन। लिग्नन के कारण स्क्लेरेन्काइमा कोशिकाओं की दीवार मोटी होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दो फोकस दूरियों वाले लेंस का उपयोग डैश से पीड़ित व्यक्तियों द्वारा किया जाता है।
मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया, मायोपिया या हाइपरमेट्रोपिया, मायोपिया लेकिन हाइपरमेट्रोपिया नहीं, हाइपरमेट्रोपिया लेकिन मायोपिया नहीं। मायोपिया होता है निकट दृष्टि दोष और हाइपरमेट्रोपिया होता है दूर दृष्टि दोष। यहाँ पर दो फोकस दूरियों वाले लेंस की बात हो रही है, तो यहाँ पर जिन्हें मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया दोनों होगा उनको दो फोकस दूरियों वाले लेंस का उपयोग करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सही होगा एक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह, उसे चुने जो समूह से संबंधित नहीं है। हाइड्रोजन, एल्युमिनियम, गोल्ड, सिल्वर। यहाँ पर हम सबको पता है कि गोल्ड, सिल्वर और एल्युमिनियम सभी क्या होते हैं, धातु होते हैं, और हाइड्रोजन एक गैस है, हाइड्रोजन धातु नहीं है, इसलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन सही होगा एक, हाइड्रोजन यहाँ इस समूह से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई है। ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई है किलोवाट घंटा, किलोवाट, जूल, वाट घंटा। जूल जो है वो ऊर्जा की इकाई है, लेकिन ये इसकी व्यावसायिक इकाई नहीं है। किलोवाट घंटा ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई है, किलोवाट घंटा ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई है। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर एक सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डैश पौधों के बीज में एक खाद्य भंडार के रूप में कार्य करता है। बीजांड, बीजपत्र, प्रांकुर, मूलांकुर। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर दो सही होगा। बीजपत्र जो होता है वह एक खाद्य भंडार के रूप में कार्य करता है। जैसे दालें होती हैं तो दालें जो खाई जाती हैं वो बीजपत्र होती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह, यदि किसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ दो है तो यह आधुनिक आवर्त सारणी के किस आवर्त से संबंधित होगा। यहाँ पर देखिए आवर्त की फिर से बात हो रही है कि किस आवर्त से संबंधित होगा। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दे दिया गया है तो हमें क्या करना है, केवल इनकी कक्षाओं की संख्या को गिनना पड़ेगा। तो एक दो तीन, यहाँ पर तीन कक्षाएं हैं तो ये तीसरा सही हो जाएगा। यहाँ पर आवर्त कितना, कौन से आवर्त का ये होगा तत्व, तीसरे आवर्त का होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को एक निश्चित ऊंचाई से भूमि पर गिराया जाता है, जब यह भूमि को छूती है तो इसमें कौन सी ऊर्जा होगी। तो जब यह भूमि को छूती है, यानी अभी इसने भूमि को छुआ नहीं है, जब यह भूमि को छुएगी तब इसमें कौन सी ऊर्जा होगी, तब इसमें होगी गतिज ऊर्जा। और जैसे ही भूमि को छू लेगी, छूने के बाद इसमें स्थितिज ऊर्जा आ जाएगी। तो अभी इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर तीन, गतिज ऊर्जा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन सा पारे का अयस्क है।
सिनाबार, आर्सेनिक, स्टिबनाइट, बॉक्साइट। तो देखिए सिनाबार जो है वो यहाँ पर पारे का अयस्क है। पारे के अयस्क, पारे का अयस्क कौन सा है? सिनाबार। आपका ऑप्शन एक सही होगा। आर्सेनिक जो होता है वो खुद ही एक तत्व है, यह किसी का भी अयस्क नहीं है। और जो स्टिबनाइट होता है यह एंटीमनी का अयस्क होता है, एंटीमनी का अयस्क होता है। और जो बॉक्साइट होता है, बॉक्साइट एल्युमिनियम का अयस्क होता है। ठीक है, चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, डैश एनेलिडा वर्ग से संबंधित नहीं है। केचुआ, नेरिस, जोंक, स्केरिस। देखिए केचुआ, नेरिस और जोंक ये तीनों एनेलिडा वर्ग से संबंधित हैं। स्केरिस जो होता है यह एक परजीवी है और यह नेमेटोडा, यह नेमेटोडा वर्ग से संबंधित है, इसलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर चार सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, 240 वोल्ट वोल्टेज और दशमलव छह एम्पियर धारा वाले एक विद्युत बल्ब की पावर होगी, पावर होगी, क्षमता होगी, ये पूछ रहा है। तो V दिया गया है 240, I दिया गया है दशमलव छह एम्पियर। यहाँ पर हमसे P यानी पावर पूछा गया है। इसका सूत्र होता है P बराबर वी आई, P बराबर वी आई। तो जब P बराबर वी आई होता है तो यहाँ पर इसका रख देंगे। V का मान है 240 वोल्ट, वोल्टेज इसका है 240 गुणे I दिया गया है, धारा दी गई है दशमलव छह एम्पियर, इसको गुणा कर देंगे। इसको गुणा करने पर हमें, इसको गुणा करने पर हमें कितना प्राप्त हो जाएगा, 144। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक सहसंयोजक अणु नहीं है। यहाँ पर चार अणु दिए गए हैं, उनमें पूछा गया है सहसंयोजक अणु नहीं है। तो देखिए सहसंयोजक अणु वो होता है जिनके बीच में सहसंयोजक बांड होता है, सहसंयोजक बंध होता है। तो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर देखिए ओ एच एच के बीच में दो एक एक सहसंयोजक बंध लगे हुए हैं। यहाँ पर भी सहसंयोजक बंध लगे हुए हैं, यहाँ पर भी सहसंयोजक बंध लगे हुए हैं। तो यहाँ पर कौन सा होगा जो सहसंयोजक अणु नहीं होगा, वो होगा ऑप्शन नंबर एक। यहाँ पर ये आयनिक बंध है। यहाँ पर ये देखिए ऑक्सीजन माइनस दो है और ये कैल्शियम प्लस दो है, तो यहाँ पर आयनिक बंध उपस्थित है, आयनिक बंध उपस्थित है, इसलिए यह सहसंयोजक बंध नहीं है, यह सहसंयोजक अणु नहीं है। तो दोस्तों ये थे ग्रुप डी के 18 सितंबर 2018 second शिफ्ट science के क्वेश्चन। आशा है कि आप सबको ये समझ में आ रहे होंगे। अगर समझ में आ रहे हैं तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम daily ek paper का science के क्वेश्चन लाते हैं।